अगर आपने भी बिहार स्टेट के अंदर निवास प्रमाण पत्र यानी Residence सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया हुआ है और ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद कैसे आपको अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना है उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, Certificate Download करने के सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, उसमें सर्च करना है आपको R T P S. Search करने के बाद जो पहला लिंक आता है उस पर वो क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए हम R T P S की मेन वेबसाइट पर जाएंगे, जो कि है हमारी R T P S and other service यानी लोक सेवा का अधिकार एवं अन्य सेवाएं की पोर्टल पर आ जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, इस पोर्टल पे आ जाने के बाद आपने ऑनलाइन Residence सर्टिफिकेट यानी निवास प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर दिया है। अप्लाई होने के दस दिन बाद आपका सर्टिफिकेट बन के रेडी हो जाता है। तो सबसे पहले आपको अपनी एप्लीकेशन यहाँ पे ट्रैक करना है। ट्रैक करने के लिए देखिए आपको राइट साइड में ऑप्शन मिलता है नागरिक अनुभाग, यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आवेदन की स्थिति देखें, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। यहाँ पे आपको कुछ अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। सबसे पहले आपको अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, थ्रू एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर और through O T P application detail. तो यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन यहाँ पे, यहाँ पे सेलेक्ट रखना है, जो कि है थ्रू एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर। इस ऑप्शन जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो आपसे आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर पूछता है। जब आपने अपना ऑनलाइन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया था तो वहाँ पे आपको एक रेफरेंस नंबर आता है, उसको आपको यहाँ पे फिल कर देना है। रेफरेंस नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे ट्रैक थ्रू यानी आपने जो डिलीवरी डेट है और या फिर आप सबमिशन डेट से आप यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं। यानी एप्लीकेशन सबमिशन डेट जिस दिन आपने अप्लाई किया है वो डेट आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। अदरवाइज आपका जो डिलीवरी डेट होता है, जो आपको एस एम एस के थ्रू आपको सेंड किया जाता है एक इन्फॉर्मेशन, इसमें आपकी डिलीवरी डेट होती है, वो डेट आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ पे मैं सबमिशन डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद हमें राइट कैप्चा फिल करना है और सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जहाँ पे आपको ऑप्शन ट्रैक करने के लिए ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको येस कर लेना है। येस करने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करना है। सबमिट ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है जो कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, इसमें आपको एप्लीकेंट का नेम फिल कर देना है, फादर्स का नेम फिल करना है, मदर्स का नेम फिल करना है और फिर सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद देखिए हमारी एप्लीकेशन का स्टेटस यहाँ पे शो करेगा, जिसमें आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर रहेगा, साथ ही नेम ऑफ the service रहेगा, साथ में अप्लाइड किसने अप्लाइड किया है सर्टिफिकेट उसका नेम रहेगा, अप्लाइड डेट रहेगी। साथ में देखिए यहाँ पे इन्फॉर्मेशन शो करेगी। तो यहाँ पे हमें लास्ट में देखना है, लास्ट स्टेप में, जो कि हमारा approval of verified true application के ऑप्शन को चेक करना है। इसमें देखिए जो हमारा स्टेटस है, अगर यहाँ पे डिलीवर शो कर रहा है यानी जो सर्टिफिकेट के लिए हमने अप्लाई किया है वो हमारा बन के रेडी हो चुका है, अब उसको हम डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड आप यहाँ से भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे यहाँ पे Residence सर्टिफिकेट का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इस ऑप्शन में से आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपका सर्टिफिकेट देखिए एक न्यू विंडो ओपन होके इसमें डाउनलोड हो जाएगा। इसको मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ओपन जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ तो देखिए ये आपका फाइनल सर्टिफिकेट रहेगा, इसका आपको प्रिंट आउट ले लेना है। तो एक तरीका आपका ये है कैसे आपको अपना Residence सर्टिफिकेट यानी मूल निवास डाउनलोड करना है। अब बात करते हैं दूसरे तरीके की। इसके लिए आपको वेबसाइट के होम पेज पे जाना है। होम पेज पे जाने के बाद देखिए आपको नागरिक अनुभाग के अंदर ही जाना है। यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आपको Certificate Download का, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आप नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे।
जहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है। जहाँ पे आपका सेलेक्ट सर्विस आपका R T P S ही रहेगा। एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेंट का नेम फिल कर देना है, जो कि इंग्लिश में आपको फिल करना है। इसके बाद आपको डाउनलोड सर्टिफिकेट ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे मैं डाउनलोड सर्टिफिकेट ऑप्शन में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए सर्टिफिकेट मेरा डाउनलोड हो जाएगा, जो कि पी डी एफ फाइल में है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये हमारा फाइनल सर्टिफिकेट रहेगा जो कि Residence सर्टिफिकेट है। तो इस सर्टिफिकेट के अंदर आपका प्रमाण पत्र संख्या आपको शो करेगी, आपकी सारी इन्फॉर्मेशन शो करेगी जो कि आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है जो आपने अप्लाई करते वक्त फिल की थी। साथ ही आपको स्क्रॉल करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर मिलेंगे, जिसने इस सर्टिफिकेट को वेरीफाई किया है उसके डिजिटल सिग्नेचर और डेट वगैरह मेंशन होगी। यानी इस सर्टिफिकेट पे आपको कोई मोहर या स्टैम्प लगाने की ज़रूरत नहीं है, या फिर जिसने इसको अप्रूव किया है उसके सिग्नेचर कराने की ज़रूरत नहीं है। ये आपका फाइनल सर्टिफिकेट रहेगा। इसको आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब वगैरह में या स्कूल वगैरह में या जहाँ भी आप इसका यूज करना चाहते हैं इजीली कर सकते हैं। साथ ही बात करें इस सर्टिफिकेट की वैलिडिटी की, तो देखिए दोस्तों इस सर्टिफिकेट पे कोई यहाँ पे वैलिडिटी नहीं है कि ये एक साल के लिए वैलिड है, छः महीने के लिए वैलिड है। ये सर्टिफिकेट हमारा लाइफ टाइम वैलिड रहेगा। साथ ही बहुत सी गवर्नमेंट जॉब में क्या बोलते हैं आपको कि जो आपको आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी निवास प्रमाण पत्र है वो आपका करंट का बना होना चाहिए, तभी वो आपका वैलिड मांगते हैं। तो आप दोबारा से ही सेम तरीके से आप अप्लाई करके अपने डोमिसाइल सर्टिफिकेट या फिर निवास प्रमाण पत्र या फिर Residence सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन अप्लाई करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप बिहार स्टेट के अंदर अपना निवास प्रमाण पत्र यानी Residence सर्टिफिकेट ऑनलाइन अप्लाई करके ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करें।